Halo Friends! आज किसी वीडियो में हम आपको ये बताने जारूं कि कैसे आप अपने VOI 72 Android में आप जो Swype Lock कैसे सेट कर सकते हैं अपने वाइल पोन पे, ठीक है? और इस Swype Lock सेट करने के बाद आपकी ये सेटिंग कैसे काम करेगी? आज कि इस वीडियो हम आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं तो चलिए आप यह वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वाइल फोन में सैटिंग पेज को ओपन कर लिए अपने वाइल फोन में सेटिंग पेज में आपको नीचे आना है या पर आपको यह option मिलेगा security का security पर select करना है अब security के इस page में आपको नीचे आना है या आपको यह option मिलेगा screen lock इसे आपको select करना है अब इसके अंदर आपको यह option मिलेगा swipe का swipe पर आपको इसे select करना है ठीक है तो यहां पर जब भी आप अपने mobile phone की screen को off करेंगे, ठीक है, इसके बाद screen को on करेंगे, तो यहां पर आपके mobile phone की, यहां पर इस तरीकी से swipe lock लगा हुआ नजर आएगा, अगर आपको अपने phone को unlock करना है, तो आपको नीचे से उपर की तरफ ऐसे लंबा slide करना है, तो आपका phone unlock हो जाएगा, ठीक है, तो यह swipe lock set करने के बाद ऐसे काम करेगा, आपके mobile phone में, अब मैं आपको इस setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूँ, आपके mobile phone में, इसके लिए आपको mobile phone का setting page फिर से open करना है, तो setting page को हम यहां पर फिर से open कर लेते हैं, setting page में आपको सब से उपर यह option मिलेगा, search icon का है, इसे आपको select करना है, और यहां पर आपको search bar में, screen lock आपको यहां पर type करना है, ठीक है, screen lock, तो आपको जो है न नीचे की सैड़ी, screen lock का option show हो जाएगा, यहां पर आपको एक बात का ध्यान रखना है, कि जब भी आप search bar में setting का name आप type करेंग तो यहां पर आपको spelling mistake नहीं करनी है, अगर आप यहां पर spelling mistake करेंगे, तो आपको नीचे यह option दिखाई नहीं देगा, इस बात का आपको ध्यान रखना है, तो चलिए वीडियो को आगे continue कर लेते हैं, आपको screen lock का यहाला option select करना है, जिसके नीचे setting security लिखा होगा, इससे क् आपको mobile phone आपको directly setting में लेकर आजाएगा और इस setting को highlight करेगा, तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया, इस setting को ढूंड़ने का आपके mobile phone में,